हेलो और स्वागत है दोस्तों आपका आज की डेक नियूस में दोस्तों बहुत सारी करमर करम आज आपके लिए टेक नियूस लायों दोस्तों बढ़ते हैं पहले टेक नियूस के आप दोस्तों अज आइपोन 11, iPhone 11 Pro and iPhone 11 Pro Max लॉंच हो चुके हैं इन में मिलता है आप Apple की नई Bionic chipset A13 processor जो की काफी efficient processor है और अच्छा processor है plus इसमें मिलती है आपको LCD display और OLED display पर दोस्तों main चीज तो price होती है और इनकी price जो iPhone 11 है उसकी price रखी गई है 57,000 और जो iPhone 11 Pro है उसकी price 83,000 और जो iPhone 11 Pro Max है वो है 1,08,000 दोस्तों और जब इंडिया में आएंगे तो और भी महेंगे आएंगे क्योंकि जब भी iPhone 11 जब इंडिया में आते तो US की price से जादा price में आते दोस्तों अब आप सोचिए आपको iPhone लेना है नि लेना ही क्या सोचके price set करते मेरे तो बिल्कुल समझ नहीं आता 53,000 में आपको LCD डिस्पेर मिलती है इस सचा तो हमारा VLME X है जो की 17,000 में AMOLED डिस्प्ले दे रहा है इसकी price सुनके तो यह निकलता है भाग यहां से बढ़ते दोस्तों अगली न्यूस की तरब दोस्तों M.I.TV इंडिया में 17 सब्टेंबर को लॉंच होना है प्लस इसके साथ लॉंच होगा इनका Mi Band 4 जो की काफी अच्छा fitness बैंड है अगर आप इंट्रेस्ट है तो जब उससे जाके देख सकते है मैं आपको सारी details बता दू दोस्तों अगली टेक न्यूस की तरफ दोस्तों वीव यूटन यह भी ऑनलाइन सीरीज का स्मार्टफोन होने वाला है और यह बहुत जल्दी लॉंच होने वाला है प्लस इसमें मिलेगी आपको फास चार्जिंग और अभी प्रोसेसर के बारे में इसकी कोई details नहीं है जब details हैंगे मैं आपको जरूर से बताऊंगो और जो आपको इसमें फास्ट चार्जिंग मिलेगी वह आपको box के अंदर ही मिलेगी तो यह काफी अच्छी बात हो जाती है यह भी वीव यूट एक्षा स्मार्टफोन होने वाला है ऑनलाइन सेग्मेंट की तरफ दोस्तों वन प दोस्तों इंडिया में लॉंच होने वाला है वह बहुत जल्दी यानि कि 20 स्मार्टफोन होने वाला पूरा कैमरा सेंट्रिक स्मार्टफोन होगा और काफी अच्छी स्पैसिफिकेशन के साथ आएगा इसमें आपको डूल पॉप-प मिलता है फ्रंट में दोस्तों बढ़त पर गेम ऐसा भी ना खेले कि आप एक अडिक्टेड हो जाओ जैसे कि आजकल जो गेम चल रहे है पब जी वगेरा इनमें लोग इतना ज्यादा एडिक्टेड हो चुके हैं कि इनको पता ही चल रहा है वैसी न्यूस आई है कि 21 साल के लड़के ने अपने पापा को मार दिया तो कि यानि कि चकको से मार देख क्योंकि उसके पापा उसका रिचार्ज ने करा है कि वह पूरा अडिक्टिक हो चुका था पबजी के लिए इस वजह से उसकी safety के लिए उसका recharge नहीं क्या जा रहा था पर जब वो over control हो गया थो उसने अपने पाबगाई murder कर दिया तो दोस्तो आपसे विंती है कि आप game खेले पर एक limit में खेले इतना जादा भी मत खेले कि आपको पता ही नहीं आप कर क्या थे बढ़ते हैं अगली टेक्नियूस की साथ launch होना था पर एक गलती से और इसका accidentally अपडेट चले गया तो दोस्तों आज की टेक्नियूस नहीं खत्म होती है आसा खड़ता आपको वीडियो अच्छी लेगी तो like जो करें मेरे चानल में नहीं होता सब्सक्राइब करें बैल आइकन को hit करके all पर करें ताकि मेरी सार होना सब्सक्राइब зан सक्वाप